गुट मॉर्निंग फ्रेंड्स वेलकम टू अवर योट्यूब चैनल इंस्टाग्रेड आशा करती हूं आप सभी मेरे वीडियो को लगातार देख रहे हैं और करन्ट अफेर डेली डो सीरीज में आज हम डिसकर्स करेंगे 21 जून 2020 के टॉपिक्स को दोस्तो करन्ट अफेर टूडे का हमारा आज का पहला क्योशन है हाल ही में JSW Cement ने किसे अपना ब्रेंड अमबेजडर बनाया है और इसका सही आंसर है सौरफ गांगुली और सुनिल चित्री दोनों को तो दोस्तो हाल ही में JSW Cement ने सौरफ गांगुली और सुनिल चित्री दोनों को अपना ब्रेंड अमबेजडर निफ किया है और यह जो JSW Cement brand है इसने हाल ही में अपना एक न्यू मल्टी मीडिया मार्केटिंग कमपेइन भी लांच किया है जिसका टाइटल है Leader's Choice और जिसमें यह दोनों स्पोर्ट आइकन के फोटो जो है वो इंक्लूड़ेड है और यह एक मल्टी मीडिया मार्केटिंग कमपेइन है Leader's Choice JSW Cement का to promote the technology of JSW Cement and its ideology of building a solid foundation for better tomorrow दोस्तो हाल ही में JSW Cement ने सौरफ गांगुली और सुनिल छित्री को अपना brand ambassador निफ्ट किया है सौरफ गांगुली पूर्फ भारतिय क्रिकेट टेम के captain रह चुके हैं और इंडियन क्रिकेटर के रूप में खेलते थे अभी present में he is serving as a president of BCCI Board of Council for Cricket in India और सुनिल छित्री जो है वो captain है इंडियन नेशनल फुटबॉल टीम के और बैंगलूरू FC के इसे के साथ हमारा एक क्योशन बनता है managing director of JSW Cement कौन है इसका answer है पर्थ जिंदर दोसरा है CEO Chief Executive Officer of JSW Cement कौन है इसका answer है निलेश नावेर कर दोस्तो current affair daily dose series का हमारा अगला question है हाल ही में National Institute of Public Finance and Policy के chairman पद पर कौन नियुक्त के गए है हाल ही में National Institute of Public Finance and Policy के chairman पद पर कौन नियुक्त के गए है और इसका सही answer है उर्जित पतेल दोस्तो हाल ही में उर्जित पतेल को अपॉइंट किया गया है इस चेर्मेन आफ नेशनल इंसिट्यूट आफ पॉलिसी पद पॉइनस पॉलिसी और जो ये National Institute of Public Finance and Policy है ये एक Economic Think Tank है जो की New Delhi में इस्थित है और जो उर्जित पतेल का जो अपॉइंटमेंट हुआ है वो चार साल के लिए हुआ है और वो रिप्लेस करेंगे पुर्व चेर्मेन विजय केलकर को उर्जित पतेल जो है वो इससे पहले एसे गवर्नर और साथ-साथ डिप्टी गवर्नर रहे है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के और उन्होंने अपने गवर्नर के पद से इस्थीफा दे दिया था दिसेंबर 2018 में तो दोस्तों हाल ही में उर्जित पतेल को अपॉइंट किया गया है अगस्त दो हजार इकिस के लिए कौन सा देश यूएन बॉडी के प्रेजिडेंट के रूप में सर्व करेगा हमारा अगला क्योशन है अगस्त दो हजार इकिस के लिए कौन सा देश यूएन बॉडी के प्रेजिडेंट के रूप में सर्व करेगा और इसका सही आंसर है इंडिया भारत दोस्तों इंडिया अपने कल के करेंट टॉपिक से मैंने डिसकर्स किया था कि हाल ही में इंडिया जो है वो इलिक्ट हुआ है इसके बारे मैंने डिस्क्रहस के था उनाथी नेशन सिक्यॉर्ट काॉंसल है इसका प्राइमरी पर्पपस था ठीज तो प्रोवाइड इंटरनेशनल सिक्यॉर्टी ठीक है उसके याद मैंने था था कि जो United Nations Security Council है इसके टोटल 15 members होते हैं जिसमें से 5 जो है वो permanent members होते हैं और 10 जो है वो non permanent members होते हैं अब उसके बाद मैंने बात करी थी कि 5 permanent members कौन-कौन से हैं आप सभी को याद है बताओ मुझे comment box में comment करके बताओ कौन-कौन से 5 members हैं फिर भी मैं आपको लोग एक बाद रिवाइस करा जती हूँ जो 5 members हो है चाइना, फ्रांस, रश्या, यूएस, और यूएस तो ये 5 जो members हैं पर्मानेंट members हैं ये हैं चाइना, फ्रांस, रश्या, यूएस और जो 10 हैं वो हैं non-permanent members कौन से members हैं? non-permanent members तो इंडिया भी उन 10 में से 1 है जो non-permanent member है और इंडिया के साथ-साथ इस United Nations Security Council में Ireland, मेक्सिको और नॉर्वे भी select हुए थे as a non-permanent member तो जो इंडिया है उसको as a president serve करेगा for the UN body for the month of August 2021 according to the rules क्या है कि United Nations Security Council में हर एक country एक member की तरह act करेगा और हर मन्थ उसकी alphabetic order में turn आएगी जो भी इसके members हैं उन सब की इसमें as a president serve करने के लिए according to the rules इंडिया will assume the rotating presidency और इंडिया को जो presidency मिली है वो August 2021 के लिए मिली है Norway, Ireland, Kenya और मेक्सिको ये भी क्या है non-permanent members है council के और ये जो जितने भी countries हैं जो as a non-permanent member elect होए है इनका जो session है वो two year term कर रहेगा और इसकी शुरुआत होगी 1st January 2021 से और एक question और बनता है इस topic से इंडिया's permanent representative to the United Nations कौन है और इसका answer है T.S. त्रीमूर्टी क्या answer है T.S. त्रीमूर्टी दोस्तो हमारा आज का अगला question है हाल ही में market evaluation mark के संधर में Reliance Industries Limited ने कितने billion mark को पार कर लिया है और इसका answer है 150 billion dollar mark को दोस्तो हाल ही में Reliance Industries Limited ने अपना 150 billion dollar का जो mark था वो complete वो cross कर लिया है in terms of market capitalization और इसी के साथ मुकेश अम्बानी इंडिया के first 150 billion dollar अचीव करने वाली company बन गई है in terms of market capitalization और Reliance Industries Limited ने ये अचीव किया इस milestone को when its share price had gained 6.23% दोस्तो करट अफ्यार टूडे का अगला question है हाल ही में R&D portal सत्यभामा portal किस ने launch किया है और इसका अंसर है प्रहलाज जूशी दोस्तो हाल ही में Union Minister for Call Mines in Parliamentary Affair प्रहलाज जूशी ने एक R&D portal launch किया है जिसका नाम है सत्यभामा और सत्यभामा का full form होता है Science in Technology यूजना फोर आतम निर्भर भारत in mining advancement और जो ये R&D portal सत्यभामा launch किया है इसको designed, developed and implemented by National Informatics Center जो ये R&D portal सत्यभामा इसको designed, developed and implemented किया है National Informatics Center Mines Informatics Division है और इसको integrate किया जाएगा with NGO दर्पन पॉर्टल और नीती आयोग दोस्तो हाल ही में Union Minister for Call, Mine and Parliamentary Affairs पहलाज जोशी ने एक R&D portal को launch किया है जिसका नाम है सत्यभामा सत्यभामा का full form है Science and Technology यूजना फोर आतम निर्भर भारत in mining advancement दोस्तो हमारा आज का अगला question है हाल ही में Economist BPR विठल का निधन हो गया है वह कौन से Finance Commission के Member रह चुके है और इसका सही आंसर है दस्वें यानि 10th Finance Commission के Member Economist BPR विठल जो की एक Member थे 10th Finance Commission के उनका हाल ही में निधन हो गया है और यह पुर्व IAS Officer थे 1950 बैच के 1950 बैच के इसके साथ थी इन्होंने सर्व किया है और इसके साथ साथ इन्होंने एक इन्टरनाशनल मॉनें प्लेंटरी फंड में एक फिसकल एडवाइजर के रूप में भी काम किया है और इन्होंने एक इन्स्रिमेंटल रोल प्ले किया है For the Establishment of Center for Economic and Social Studies जो की हिदराबाद में स्थित है दोस्तो हाल ही में BPR विठल जो की एक मैंबर थे 10th Finance Commission के उन्होंने दन हो गया है दोस्तो करेंट अपर टूडे का हमरा अगला क्योशन है World Refuse Day किस दिन मनाया जाता है और इसका अंसर है 20th of June दोस्तो हर साल 20th June को World Refuse Day celebrate किया जाता है All over the World और World Refuse Day celebrate किया जाता है Basically सभी को याद दिलाने के लिए Refuse का मतलब होता है शर्णार्थी जो भी Refuses हैं जो मतलब हर एक Refuse का अपने समाज के प्रती कोई ना कोई योगदान होता है और हर एक व्यक्ती चाहे वो Refuse है वो नॉर्मल परसन है उसका दुनिया मतलब पूरे वर्ल्ड को समान देने में प्रयास उसका कही ना कही माइने रखता है और इसी के रिलेटेड इस साल का जो थीम था Refuse Day का वो रखा गया था Every Action Counts Theme of World Refuse Day 2020 था Every Action Counts और according to United Nations ने Refuse जो है जो शर्णार्थी है उनको एक्स्प्लेइन किया है कि शर्णार्थी यानि Refuse वो है जिनकी जाती धर्म राश्ट्रेता किसी विसेश सामाजिक स्वमों में सदश्या या राजनेती के कारण उत्पीड़न की डर्स से वो अपने घर या देश को छोड़ कर बहाग जाते हैं ऐसे लोगों को Refuse Day कहा जाता है दोस्तो हाल ही में 20 जून को World Refuse Day celebrate किया जाता है all over the world और Secretary Journal of United Nations कौन है इसका अंसर है Antonio Guttres दोस्तो current affair today का अगला question है हाल ही में Ministry of Housing and Urban Affairs and Small Industries Development Bank of India ने M.O.U. साइन किया है यह M.O.U. किस स्कीम से संबंदित है यह M.O.U. किस स्कीम से संबंदित है इसका आंसर है PM सवनिधी स्कीम दोस्तो हाल ही में Ministry of Housing and Urban Affairs और Small Industries Development Bank of India इन दोनों के बीच में एक M.O.U. Memorandum of Understanding Sign हुआ है for PM स्ट्रीट वेंडर्स आतम निर्भर निधी यानि PM स्वनिधी योजना के लिए PM स्वनिधी is a special micro credit facility for street vendors यह योजना मेंली किस के लिए है जो street vendors है उनके लिए है according to M.O.U. जो M.O.U. साइन हुआ है उसके तहट PM स्वनिधी स्कीम will be implemented by Small Industries Development Bank of India under the guidance of Ministry of Housing and Urban Affairs और इसी के साथ who is the chairman and managing director of Small Industries Development Bank of India इसका अंसर है मौहमद मुस्तुफा नेक्स्ट हमारा है Union Minister of Housing and Urban Affairs कौन है और इसका अंसर है हर्दीव सिंग पुरी मेरी वीडियो को ध्यान पूर्वक सुनने के लिए धन्यवाद दोस्तों अगर आप मुझे कुछ सुजाव देना चाहते हैं तो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर करें थाइंक यू